दोस्तों नमस्कार, मैं KIRTI आज आप लोगों से करौंदे की खट्टी मीठी अचार की रेसिपी शेयर करूंगी, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। ये देखिए इसका टेक्सचर। चलिए इसे हम बनाते हैं और इसको बनाने में बहुत समय भी नहीं लगता है। करौंदा हमने 250 ग्राम लिया है, इसे दो पार्ट में करके धूप में सुखा लिया है। एक फ्राई पैन में 125 ग्राम शुगर लेंगे। अब सूखे हुए करौंदे को इसमें मिक्स करेंगे और गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसे कंटिन्यूअस स्टर करेंगे। इसमें हम Lemon Juice का प्रयोग करेंगे। चार पीस लेमन का जूस इसमें हम मिक्स करेंगे और गैस का फ्लेम लो रखेंगे। इसे कंटिन्यूअस स्टर करेंगे और देखिए कुछ ही देर में शुगर अपने लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। गैस का फ्लेम हम लो ही रखेंगे और इसे दो मिनट तक लो फ्लेम पे कंटिन्यूअस स्टर करते हुए पकाएंगे। अब इसमें हम सॉल्ट वन टीस्पून डालेंगे। सॉल्ट अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हम कम और ज़्यादा कर सकते हैं। इसे लो फ्लेम पर वन मिनट के लिए कवर करके पकाएंगे और एक मिनट के बाद इसे ओपन करेंगे तो शुगर एकदम लिक्विड फॉर्म में आ गया है और बड़े ही आसानी से ये करौंदा अब इसमें पक जाएगा। इसे दो मिनट हम और पकाएंगे। अब इसमें हम स्पाइसेस मिक्स करेंगे तो one four teaspoon turmeric powder और वन फोर टी स्पून ही Red Chilli Powder. तीखा ना खाते हो तो आप कश्मीरी मिर्च का प्रयोग कर सकते हैं। इसे मिक्स कर लेंगे। और इसे एक मिनट हम और पकाएंगे। इसमें हम Chilli Flex का प्रयोग करेंगे वन फोर टी स्पून। गैस का फ्लेम हम लो ही रखेंगे ताकि लिक्विडिटी बनी रहे और ये बहुत ड्राई ना हो। और देखिए करौंदे का खट्टा मीठा अचार बनकर रेडी हो गया है। अब हम गैस का फ्लेम बंद करके इसे बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। इसे ठंडा होने पे कांच के जार में हम रख देंगे। और देखिए कितना स्वादिष्ट हमारा ये अचार बनकर रेडी हुआ है। इसे हम पूड़ी के साथ खा सकते हैं। तो दोस्तों अगर ये रेसिपी पसंद आई है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना न भूलिए।